डीके हेल्थ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और आपकी हेल्थ संबंधी जानकारी बढ़ती रहे। वीडियो में बात करते हैं फ्रिक्वेंट नाइट यूरिनेशन की। कुछ लोगों को रात में कई बार जलन के साथ या फिर या बिना जलन के कई बार पेशाब होती है, तो उसके कारण क्या है और घरेलू इलाज क्या है। तो देखिए, ये variety of medical condition can cause nocturia. Common cause of nocturia are urinary tract infection और ब्लैडर इन्फेक्शन। जो रात में बार बार पेशाब होती है उसका कॉमन काज क्या है? यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो या फिर ब्लैडर में इन्फेक्शन हो। जो यूरिनरी ट्रैक्ट होता है वो किडनी, यूरेटर, यूरेथ्रा और ब्लैडर मिलाकर के पूरा बनता है यूरिनरी ट्रैक्ट, उसमें कहीं इन्फेक्शन होता है। These infection cause frequent burning sensation and urgent urination throughout the day and night. तो अगर ब्लैडर, यूरेथ्रा, किडनी में कहीं पे भी इन्फेक्शन है तो बर्निंग भी काज करेगा और बार बार फ्रिक्वेंट और तुरंत जाना पड़ता है, जब भी पेशाब लगी तुरंत जाना पड़ता है। ये सब कॉमन इंडिकेशन है कि कहीं न कहीं इन्फेक्शन है। तो मेन रीजन की अगर बात किया जाए तो infection or enlargement of the prostate, अगर आपकी एज 50 के आसपास है उससे ज़्यादा है तो प्रोस्टेट बढ़ सकता है। ब्लैडर प्रोलैप्स कर रहा हो या फिर ओवर एक्टिव ब्लैडर हो, यानी ब्लैडर जो यूरिनरी ब्लैडर जिसमें यूरिन इकट्ठा होता है वो ओवर एक्टिव हो, मतलब थोड़ा सा ही इकट्ठा हो तो एक्टिवेट हो जाता हो यूरिन पास करने के लिए। और tumour of the bladder, bladder में ट्यूमर हो या फिर प्रोस्टेट हो या फिर पेल्विक एरिया में जहाँ पे कमर है उसके आसपास के एरिया में कहीं पे ट्यूमर हो, या डायबिटीज़ हो तो भी फ्रिक्वेंट यूरिनेशन होगा, या फिर आपको कोई टेंशन हो, एंजाइटी हो तो भी फ्रिक्वेंट यूरिनेशन की संभावना बनती है। तो ये सब कॉमन काज है जो कि रात को सोने नहीं देते हैं, दिन में भी बार बार फ्रिक्वेंट यूरिनेशन होता है। और किडनी इन्फेक्शन भी हो सकता है, एडिमा और swelling of the lower legs और ओवर एक्टिव स्लीप एपनिया, यानी नींद न आ रही हो ठीक से और एक्टिविटी ज़्यादा हो ना, आप टेंशन में हो किसी उसमें या फिर कुछ एकदम उत्तेजित हो, तो इस तरह से कॉमन काज हैं फ्रिक्वेंट यूरिनेशन की। तो देखिए, फ्रिक्वेंट यूरिनेशन के घरेलू उपाय की अगर बात किया जाए तो घरेलू उपाय यहाँ पे जो भी बताए गए हैं उसमें से एक दो करिए, उसके साथ साथ होम्योपैथिक दवा भी लेनी पड़ेगी। तो पहला जो घरेलू उपाय है, धनिया 15 ग्राम रात को पानी में भिगो दें, सुबह उसे ठंडाई की तरह पीस कर, पीस छान कर मिश्री मिलाकर पिएं, इससे पेशाब की जलन दूर हो जाएगी। तो धनिया को भिगो दें और उसको सुबह पीस दें, पीस कर मिश्री मिलाकर पी जाएं, तो इस तरह से पेशाब की जलन दूर हो जाती है। और इस बात पे कितना कि आपको आराम मिलता है, इस बात पे डिपेंड करता है कि आपका कितना दिन से दिक्कत चल रही है ना।
और दूसरा घरेलू उपाय है, हरे आंवले का रस 60 ग्राम और शुद्ध सहज शहद 30 ग्राम दोनों को मिलाकर दिन में तीन बार पिएं। यह एक मात्रा है, ऐसे तीन मात्रा नित्य लें, इससे पेशाब खुल पर आएगा और पेशाब की जलन ठीक होगी। तो 60 ग्राम आंवला और 30 ग्राम शहद दोनों को मिलाकर के तीन बार पिएं ना। तो इस तरह से बार बार पी करें। और तीसरा घरेलू उपाय है मूली। यदि गुर्दे की खराबी से पेशाब आना बंद हो जाए तो मूली का रस दो औंस प्रति मात्रा पीने से काफ़ी लाभ होता है। इससे पेशाब के समय होने वाली जलन और दर्द भी मिट जाता है। तो फ्रिक्वेंट यूरिनेशन से घरेलू उपाय से आसानी से कमी लाई जा सकती है, लेकिन एकदम निश्चित इलाज के लिए होम्योपैथिक दवा भी लेनी पड़ेगी। और चौथा घरेलू उपाय है, एक किलो पानी में 45 ग्राम प्याज के टुकड़े डालकर उबालें ना, फिर इसे छानकर शहद मिलाकर नित्य तीन बार पिलाने से पेशाब खुलकर तथा बिना कष्ट के आता है। यह पेशाब बंद हो जाने में भी लाभकारी है। अगर जिनका पेशाब बंद हो गया है उनमें भी काफ़ी लाभ करता है प्याज ना। तो यह एक किलो प्याज में लगभग 45 से 50 ग्राम प्याज के टुकड़े उबाल कर पिलाएं उसको। और होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवा है जो बर्निंग और फ्रिक्वेंट यूरिनेशन की जो समस्या है उससे निजात दिलाने के लिए। तो पहली दवा है लाइकोपोडियम 200, डेली सुबह दो बूंद जीभ पर लें, खाली पेट लेना है, पहले बाद में कुछ नहीं खाएं 15 मिनट तक। और दूसरी दवा है बारबेरिस वल्गरिस क्यू, डेली 10 बूंद चार टाइम एक कप पानी में डाल के सुबह दोपहर शाम रात को। और तीसरी दवा है नक्स वोमिका थर्टी, डेली रात दो बूंद जीभ पर सोने से पहले लें। तो इन तीन दवाओं से और कोई एक दो घर।